आप सभी को धुलंडी यानी रंगों की होली के इस महापर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। रंग जो कि हमारे जीवन में बहुत आवश्यक है, रंग बिना हम हमारे जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते। आप जो कोई नहीं देख पाते रंगों को, उनसे पूछिए कि रंग क्या होते हैं। जीवन में रंग हमारे त्योहार का, हमारे सौहार्द का, हर प्यार का, हमारी उमंग का, हमारे आनंद का प्रतीक माने गए हैं और प्रत्येक रंग का अपना विशेष महत्व भी होता है। तो होली के इस पर्व पर आप रंगों की होली जरूर मनाएं। और मैंने मेरे इंस्टा पर आपको रंगों की होली के आपकी राशि के हिसाब से कौन से रंग लगाने चाहिए उसके बारे में शॉर्ट्स दिए हैं, तो आप वहां जाकर उन शॉर्ट्स को जरूर देखें ताकि आप उन स्पेसिफिक कलर्स का उपयोग कर अपने ग्रह बाधाओं को भी दूर कर सकते हैं, अपने जीवन में इस खुशियों के पर्व को और अधिक खुशियों का और महत्व का बना सकते हैं। होली के इस रंगों के पर्व को हम राधा कृष्ण से जोड़ते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने राधा जी को इस दिन रंग लगाकर होली मनाई थी, रासलीला की थी, क्योंकि पूतना का वध किया था और उसके बाद गोपियों ने और राधा जी ने भगवान श्री कृष्ण के साथ रासलीला की थी। वहीं ये दिन राधा कृष्ण के इस प्रेम के साथ साथ कामदेव के पुनर्जन्म से भी जुड़ा हुआ है। इस दिन भगवान शिव के गण सब भगवान शिव की बारात का रूप धारण करते हैं और इसी प्रकार से रंगों के माध्यम से एक दूसरे के साथ में इस पर्व को मनाते हैं। वैसे ये पर्व है शत्रुता भूलकर अपनों को गले लगाने का। किसी से भी आज के दिन मनमुटाव हो, चाहे वो आपका अपना हो, चाहे आप किसी से शत्रुता रखते हो, आज वो सब कुछ भूल जाइए और उसे रंग लगाकर गले लगाइए और अपने जीवन में इन रंगों का आनंद और अधिक उठाइए। तो आप सभी को एक बार फिर से रंगों की इस होली की हार्दिक शुभकामनाएं। बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं आज के यानी 25 मार्च सोमवार के दैनिक राशिफल पर भी। सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। तो फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि आज है, जो कि दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो जाएगी। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र भी आज ही के दिन आ रहा है, जो कि प्रातःकाल दस बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद हस्त नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज कन्या राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। श्री वत्स योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड दोपहर एक बज के तीस मिनट से तीन बजे तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय सुबह सात बज के तीस मिनट से नौ बजे तक रहेगा।
दिशाशूल आज पूर्व दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो दूध पीकर इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे और आज आते हैं आज के इस विशेष दिन के दैनिक राशिफल पर। आज चूंकि होली रंगों वाली खेली जाएगी, इसीलिए राशि के अनुसार कुछ विशेष उपाय मैं आपके लिए लेकर उपस्थित हुई हूँ। आज के दिन उन उपायों को जरूर करें। सबसे पहले शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आपको कोई भी चिंता नहीं करनी चाहिए, केवल चिंतन कीजिए। माइग्रेन और सिरदर्द से संबंधित जो रोगी हैं उनको थोड़ा सा सावधानी के साथ आज के दिन को निकालना होगा। आज के दिन अपने परिवार के साथ सभी चिंताओं को दूर कर, साइड कर आप होली का पर्व मनाएं, जिससे रंगों से आपको बहुत अच्छा और हल्का फील होगा। आज के दिन आपको अपने प्रतिद्वंदियों से सावधान होकर चलना है। कुछ लोग आपके कान भरने का भी प्रयास करेंगे और कुछ लोग आपके विरुद्ध भी बोलेंगे। ऐसे लोगों से सावधान रहें, उन्हें इग्नोर कर दें। होली के दिन सुबह 108 मखानों की माला माँ लक्ष्मी जी के मंदिर जाकर जरूर चढ़ाएं। आपका शुभ रंग रहेगा बादामी, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है, परंतु अपने बच्चों पर विशेष रूप से सावधानी से ध्यान रखें, वरना कोई एक्सीडेंट उनके साथ हो सकता है। आज के दिन कला के क्षेत्र से जुड़े हुए लोग अपनी कला के माध्यम से आप प्रसिद्धि और सब सबका दिल जीत लेंगे। आज के दिन मित्रों का साथ और सहयोग मिलेगा। आध्यात्मिक कार्यों में आज आपका मन अधिक लगेगा। होली के दिन सवा किलो चावल की खीर बनाकर कुष्ठाश्रम में दान करें। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन आपको बहुत सावधानी के साथ रंगों की होली खेलनी है। आर्थिक स्थिति को ध्यान में रखकर रंग खरीदें और होली पर उड़ाएं, क्योंकि आज के दिन अगर आप बजट से बाहर गए तो बहुत सारी समस्याएं आपके जीवन में उत्पन्न हो जाएगी। आज के दिन आपको माता पिता से विवाद नहीं करना है, शांति से अपने मुद्दों को सुलझाने का प्रयास करें, क्योंकि विवाद की संभावना बनी हुई है। होलिका दहन होने के बाद में रात्रि में घर के पूजा स्थल पर बैठकर श्री सूक्त का ग्यारह बार पाठ जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा काला, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं कर्क राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। भाई बहनों के साथ में अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताएंगे। वहीं आज के दिन कुछ बड़े डिसीजन भविष्य के तौर पर आपको लेने पड़ सकते हैं। आज के दिन मित्रों का साथ और सहयोग मिलेगा और कोई बड़ी इच्छा पूर्ण होने से आपके मन में प्रसन्नता के भाव उत्पन्न होंगे। होली के दिन संध्या के समय अपने घर की उत्तर दिशा में एक शुद्ध घी की अखंड ज्योति दीप जरूर जलाएं। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आपके कार्य फटाफट से होते दिखाई देंगे। यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। आज के दिन कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा। आज के त्योहार को आप अपने कुटुंब और परिवार के साथ हंसी खुशी से मनाते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन रूठे हुए भी मान जाएंगे। होली की रात में एक सफेद वस्त्र में सवा किलोग्राम साबुत चावल बांधकर अपने पूजा स्थल पर आज के दिन जरूर रखें। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं कन्या राशि पर। आपकी राशि में आज के दिन चंद्रमा गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन भ्रमित होने का प्रयास बिल्कुल भी ना करें। किसी से बहस हो सकती है, ददियाल वालों से थोड़े से संबंध खराब हो सकते हैं, इसीलिए आज के दिन वाणी पर संयम और क्रोध पर नियंत्रण रखकर चलेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। आज के दिन आप कोई भी कार्य ऐसा ना करें जिससे आपके अपनों का मन आहत हो जाए। आज के दिन सभी दूरियों को मिटाकर आपको इस त्योहार को एंजॉय करना चाहिए। ओम श्रीम श्रीये नमः मंत्र का 108 बार जाप आज के दिन जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा लाल, शुभ अंक रहेगा पांच। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके खर्च की स्थितियों को बढ़ा सकता है। अपने खर्चों को थोड़ा सा बैलेंस और नियंत्रित करके चलने का प्रयास करें। आज के दिन कोई भी कार्य जल्दबाजी में बिल्कुल भी ना करें। योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों का विशेष लाभ प्राप्त होगा। रूटीन के कार्यों को आज के दिन संपन्न करें। आज के दिन ओवर एक्साइटेड होकर किसी के साथ में बदतमीजी ना करें। होली के दिन एक रोटी पर पांच बताशे रखकर आपको गाय को खिलाने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा बैंगनी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके लिए उत्तम लाभ की परिस्थितियां लेकर आएगा। अचानक धन लाभ से आपको बहुत अच्छा फील होगा और आप प्रसन्नता महसूस करेंगे। आज के दिन आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ता हुआ दिखाई देगा। मित्रों के साथ अच्छा समय बीतेगा, सर्कल और लेवल बढ़ेगा। कुछ नए मित्र भी आज आपके सर्कल में जुड़ सकते हैं। आज के दिन रंगों वाली होली के दिन आपको सबसे पहले लड्डू गोपाल के सामने एक शंख में जल भरकर रखना चाहिए और उसके बाद होली खेलने के पश्चात आप इस जल को पूरे घर में छिड़काव कर दें। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है, परंतु पिता के स्वास्थ्य को लेकर कुछ चिंता उत्पन्न हो सकती है। आज के दिन उनके स्वास्थ्य की विशेष रूप से ध्यान आपको रखना होगा। आज के दिन आपको अपने मित्रों का पूरा सपोर्ट मिलेगा और परिवार के साथ आप अच्छा एंजॉय त्योहार का करते हुए दिखाई देंगे। बस थोड़ा सा केयरफुल होकर चलें और किसी से भी वाद विवाद की स्थितियों से बचें। होली के दिन एक स्फटिक श्री यंत्र लाकर गंगा जल से अभिषेक करके अपने पूजा कक्ष में स्थापित करें। आपका शुभ रंग रहेगा जामुनी, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं मकर राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन आपके काम अटक सकते हैं। अतः आज के दिन नए कार्यों की शुरुआत बिल्कुल भी न करें। जो अधूरे पड़े हुए कार्य हैं उनको संपन्न करने का प्रयास करें। मित्रों का पूरा साथ मिलेगा, परंतु आज के दिन किसी अपने मित्र, परम मित्र से किसी बात को लेकर बहस और विवाद हो सकता है। ऐसे विवादों से जितना दूर रहेंगे तो बेहतर रहेगा और अपने झगड़े को, विवाद को और बड़ा ना बनाएं, उसे बड़ा तूल न दें। इससे आप अपनी अच्छी फ्रेंडशिप खो सकते हैं। होली के दिन सफ़ेद रंग की वस्तुओं का दान आपको करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा सफ़ेद, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन आठवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके लिए यात्राओं से भरा रहेगा, परंतु यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। कार्य फटाफट से होते दिखाई देंगे। कार्यों में आ रही बाधाएं दूर होती हुई दिखाई देगी। आज के दिन आप कोई भी कार्य जल्दबाजी में करने से बचें। कोई भी कार्य को आप अगर फटाफट से करेंगे तो उन कार्यों में नुकसान हो सकता है। आज के दिन आप अब जानवरों से सावधान रहें, क्योंकि जानवरों से चोट लग सकती है और लंबी दूरी की यात्रा को थोड़ा सा अवॉइड करें। एक पात्र में हल्दी घोलकर पीले रंग का गुलाब मुख्य द्वार के दोनों कोनों पर छिड़कें। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं मीन राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन व्यापारिक वर्ग के लिए थोड़ा सा टफ रहने वाला है। व्यापार में आप कोई भी कार्य नया नहीं शुरू कर पाएंगे। आज के दिन रूटीन के कार्यों को पूर्ण करने का प्रयास करें। जीवन साथी के साथ में किसी भी बात को लेकर बहस हो सकती है, इसीलिए उनके साथ वाद विवाद की स्थितियों से आज त्योहार के दिन आपको बचना होगा। गलत मित्रों की संगति थोड़ी सी त्यागे और ऐसे मित्रों से थोड़ा सा दूर रहें। माता लक्ष्मी को लाल गुलाब पुष्प और फल आदि आज के दिन अर्पित जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा नौ। तो ये है 25 मार्च सोमवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा nidhi shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्पदोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।